नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं उपभोक्ता संरक्षण एवं सहकारी समितियों से संबंधित जो इंपॉर्टेंट 50 प्रश्न है दोस्तों, वो सभी क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए एक बार आप अंत तक इस वीडियो को जरूर देखें। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों जो नए साथी हैं, पहली बार वीडियो पर आए हैं या चैनल पर आए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक और अपने सभी मित्रों के पास शेयर जरूर कर दें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। 50 क्वेश्चन है और सभी क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनसे बाहर कोई सा भी एग्जाम हो कभी भी कोई क्वेश्चन नहीं आता है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू हुआ। भारत के अंदर जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है यह कब लागू हुआ था? 1986, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे या उन्नीस सौ छियानवे? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम भारत के अंदर 1986 के अंदर लागू हुआ था। ए ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पहला क्वेश्चन दोस्तों, सीधा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों, भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा वस्तु की गुणवत्ता की परख करके जो मार्का प्रदान किया जाता है वह है कौन सा है? F B L, I S I, A G M, D C M. तो भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा वस्तु की जो गुणवत्ता है उसको देखकर, उसको परख कर जो मार्का प्रदान किया जाता है वो मार्का है आईएसआई का दोस्तों। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों, कोई भी उपभोक्ता अपने माल की खरीद के लिए कितने दिन की अवधि में उपभोक्ता मंच में वाद दायर कर सकता है? कोई भी उपभोक्ता है वो माल की खरीद के लिए जो कितने दिन तक जो उपभोक्ता मंच है उसके अंदर जो वाद है वो दायर कर सकता है दोस्तों। पंद्रह दिन, बीस दिन, तीस दिन या चालीस दिन। समय दिया गया है तीस दिन का दोस्तों। तीस दिन के अंदर जिस दिन माल खरीदा है उससे तीस दिन तक उपभोक्ता मंच में वो वाद दायर कर सकता है कोई भी उपभोक्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, जिला, राज्य और राष्ट्रीय उपभोक्ता मंच पर दावा राशि क्रमशः है। जिला स्तर पर, राज्य स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर जो दावा राशि है उपभोक्ता मंच पर वो कितनी है दोस्तों? वो रहेगी आपकी बीस लाख, बीस लाख से एक करोड़ और एक करोड़ से ऊपर दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिला के ऊपर कितनी होगी? बीस लाख होगी। राज्य स्तर पर बीस लाख से एक करोड़ तक होगी और राष्ट्रीय स्तर पर एक करोड़ से अधिक, एक करोड़ से ऊपर की होगी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच है दोस्तों, कोई भी उपभोक्ता किसी वस्तु की गुणवत्ता, मात्रा एवं उपयोगिता की जानकारी किस आधार पर ले सकता है? उपभोक्ता है जो वस्तु की गुणवत्ता, मात्रा और उपयोगिता की जानकारी है, वो किस आधार पर ले सकता है दोस्तों? सूचना का अधिकार, उपभोक्ता जागृत अधिकार, सहकारी अधिकार, क्रय विक्रय अधिकार। सही रहेगा सूचना के अधिकार के तहत। कोई भी उपभोक्ता है जो सूचना के अधिकार के तहत जो वस्तु की गुणवत्ता है, जो वस्तु की मात्रा है और जो उपयोगिता है, इसकी जानकारी ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह है, सहकारिता आंदोलन का मूल सिद्धांत है। जो सहकारिता आंदोलन है उसका मूल सिद्धांत क्या था दोस्तों? ऑप्शन देखिए, जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए, साथ चलो मिलकर काम करो, एक सब के लिए सब एक के लिए, जय सहकार सबको पार। सही जो रहेगा कि सहकारिता आंदोलन का मूल सिद्धांत सब एक के लिए एक सब के लिए, स, एक सब के लिए सब एक के लिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है आपका दोस्तों, भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ भारतीय दुर्भिक्ष आयोग की सिफारिशों पर बनने सहकारी साख समिति अधिनियम के तहत मनाया जाता है, जो पारित हुआ था। कब पारित हुआ था? 1904 ईस्वी में दोस्तों। ए ऑप्शन आपका सही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, राजस्थान में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ वर्ष 1904 ईस्वी में किन जिलों में हुआ था? जब सहकारिता आंदोलन 1904 में प्रारंभ हुआ तो राजस्थान में कौन-कौन से जिलों में प्रारंभ हुआ था? तो यह हुआ था अजमेर और भरतपुर जिलों के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान वासी जो राजस्थान की भर्तियों की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राज्य की किस देशी रियासत ने सर्वप्रथम सहकारी कानून बनाया? कौन सी रियासत थी राजस्थान राज्य की जिसने सर्वप्रथम सहकारी कानून बनाया था दोस्तों? भरतपुर, मारवाड़, उदयपुर, शाहपुरा। सही रहेगा आपका ऑप्शन ए, भरतपुर जो रियासत थी उसने सबसे पहले सहकारी कानून बनाया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। वर्तमान में लागू राजस्थान सहकारी अधिनियम कब अस्तित्व में आया था? जो वर्तमान में लागू है वो सहकारी अधिनियम कब लागू आया था? लागू है जो अस्तित्व में कब आया था दोस्तों? 14 नवंबर 2002 को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्तमान में जो राजस्थान के अंदर सहकारी अधिनियम चालू है वो 14 नवंबर 2002 को अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है दोस्तों, उपभोक्ताओं को संरक्षण प्रदान करने हेतु सिविल प्रक्रिया संहिता किस वर्ष बनी? सिविल प्रक्रिया संहिता किस वर्ष बनी? उपभोक्ताओं को संरक्षण प्रदान करने हेतु दोस्तों 1908 ईस्वी के अंदर बनी थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कब बनी थी? 1908 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है दोस्तों, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है दोस्तों? पहला है आपका ऑप्शन है माल विक्रय अधिनियम 1930 सुमेलित है, भार एवं मापतोल अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर सुमेलित है, मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी सुमेलित है, भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ पंचानवे यह सुमेलित नहीं है। तो डी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग के निर्णय के विरुद्ध अपील की जा सकती है। राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग है उसके निर्णय के विरुद्ध आप जो अपील है वो कहां पर कर सकते हैं दोस्तों? उच्च न्यायालय में, राजस्व मंडल में, सर्वोच्च न्यायालय में, राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण आयोग में। तो सही रहेगा डी ऑप्शन। अगर राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग के निर्णय निर्णय के विरुद्ध आप अपील करना चाहते हैं तो आप राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण आयोग में कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद का पदेन चेयरमैन होता है। केंद्रीय राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण है परिषद है उसका जो पदेन चेयरमैन है वो कौन होता है दोस्तों? केंद्रीय उपभोक्ता मामलों का मंत्री, प्रधानमंत्री, कृषि मंत्री, कैबिनेट सचिव। सही रहेगा ऑप्शन ए, केंद्रीय उपभोक्ता मामलों का मंत्री। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम सॉरी संरक्षण परिषद है उसका पदेन चेयरमैन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद की अधिकारिता कितनी मूल्य वाले वाद मामलों से प्रारंभ होती है? कितने मूल्य वाले वाद हैं, जो विवाद हैं, मामले हैं, उन पर केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद है वो सुनवाई करता है दोस्तों। कितने? तो सही रहेगा आपका एक करोड़ से अधिक। एक करोड़, पहले मैंने बताया था जिला स्तर पर 20 लाख तक है दोस्तों, जिला स्तर 20 लाख, 20 लाख से ऊपर और एक करोड़ तक यह होता है राज्य स्तर, और एक करोड़ से अगर ऊपर की बात की जाए तो यह होगा केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद का दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, केंद्रीय उपभोक्ता परिषद राष्ट्रीय आयोग का कार्यालय स्थित है। कहां स्थित है केंद्रीय उपभोक्ता परिषद का कार्यालय?
कहां है दोस्तों? नई दिल्ली के अंदर। ए ऑप्शन आपका सही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राज्य उपभोक्ता संरक्षण परिषद आयोग के सदस्यों की अधिकतम संख्या है। राज्य उपभोक्ता संरक्षण परिषद के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? सात, दस, बारह या पंद्रह? सही रहेगा बी ऑप्शन दस दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है आपका, उपभोक्ता संरक्षण संशोधन अधिनियम 2002 की मुख्य विशेषताएं हैं। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2002 है जो संशोधित है, उसकी मुख्य विशेषताएं क्या क्या है दोस्तों आपको बतानी है। देखते हैं ऑप्शन। पहला है उपभोक्ता की मृत्यु पर उसका विधिक उत्तरदारी उत्तराधिकारी या प्रतिनिधि शिकायत दाखिल कर सकता है, यह है दोस्तों विशेषता है। राज्य सरकार प्रत्येक जिले के लिए जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद की स्थापना करेगी, यह भी विशेषता है। नेक्स्ट है दोस्तों, राज्य उपभोक्ता परिषद राज्यों की राजधानियों के अलावा अन्य स्थानों पर भी कार्य कर सकती है, यह भी सही है। तो तीनों सही है, आपका डी ऑप्शन उपरोक्त सभी यहां पे सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 19 है आपका, राज्य उपभोक्ता आयोग की अधिकारिता निश्चित की गई है कितने रुपए तक? कितने रुपए तक के विवादों के लिए दोस्तों? 20 लाख से 1 करोड़ तक का जो वाद होता है उसके लिए राज्य उपभोक्ता आयोग की अधिकारिता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जिला उपभोक्ता मंच की बनावट के संबंध में कौन सा कथन सही है? देखते हैं दोस्तों। पहला है अध्यक्ष जो जिला न्याय न्यायाधीश के समान योग्यता रखता है, सही है दोस्तों। दो अन्य सदस्य जिसमें एक महिला होगी, यह भी सही है। जिला मंच के प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल पांच वर्ष या पैंसठ साल की उम्र तक जो भी पहले होगा उसके बराबर होगा, यह भी सही है। तो यहां पे तीनों सही है, आपका सही ऑप्शन डी रहेगा, उपयुक्त सभी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन है, वर्तमान में उपभोक्ता संरक्षण का प्रमुख नारा क्या है? वर्तमान की बात हो रही है। हमारा साल हमारी सुरक्षा, जागो ग्राहक जागो, हमारा हक हमारी लड़ाई, गुणवत्ता को सलाम। वर्तमान के अंदर जो उपभोक्ता संरक्षण का नारा है वो है जागो ग्राहक जागो। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, राज्य उपभोक्ता आयोग के सदस्य की अधिकतम उम्र हो सकती है। राज्य उपभोक्ता आयोग का जो सदस्य है उसकी अधिकतम उम्र कितनी हो सकती है दोस्तों? सड़सठ वर्ष, सत्तर वर्ष, पैंसठ वर्ष, बासठ वर्ष। सही रहेगा ऑप्शन ए सड़सठ वर्ष दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है मित्रों, राज्य उपभोक्ता संरक्षण परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? राज्य उपभोक्ता संरक्षण परिषद, राज्य की बात हो रही है तो अध्यक्ष कौन होता है दोस्तों? राज्य सरकार के उपभोक्ता मामलों का प्रभारी मंत्री दोस्तों। सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राज्य आयोग में अध्यक्ष के अलावा कम से कम कितने सदस्य होते हैं? अध्यक्ष के अलावा कम से कम कितने सदस्य हो सकते हैं राज्य में दोस्तों? कितने? चार सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कम से कम की बात हो रही है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन में ध्यान रखना। राष्ट्रीय आयोग की स्थापना कौन करता है? जो राष्ट्रीय आयोग होता है उसकी स्थापना कौन करता है? केंद्रीय सरकार, यानी केंद्र सरकार राष्ट्रीय आयोग की स्थापना करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श में कौन करता है? राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से कौन करता है दोस्तों? कौन करता है? केंद्र सरकार। ऑप्शन बी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान राज्य स्तरीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद का प्रथम बार गठन किया गया था। जो राजस्थान की उपभोक्ता संरक्षण परिषद है उसका सबसे पहली बार गठन कब हुआ था दोस्तों? कब हुआ था? एक अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी को। याद रखना, इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये क्वेश्चन। एक अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था गठन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है दोस्तों, राज्य में सहकारी संस्थाओं के चुनाव करवाने हेतु नोडल अभिकरण संस्था है। कौन सी संस्था है? जो सहकारी संस्थाएं हैं उनके चुनाव करवाने हेतु नोडल संस्था कौन सी होती है दोस्तों? कौन सी होती है? राज्य निर्वाचन आयोग। सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, भारतीय साख सर्वे समिति की रिपोर्ट क्या आधार पर किस वर्ष राजस्थान राज्य सहकारी बैंक लिमिटेड एपेक्स बैंक स्थापित किया गया था दोस्तों? किस वर्ष? उन्नीस सौ तिरपन में। ए ऑप्शन आपका सही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राज्य में जिला स्तर पर कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंक द्वारा दिए जाने वाले ऋण की अवधि है। जिला स्तर पर जो राज्य के अंदर कार्यरत रहती है केंद्रीय सहकारी बैंक, उसके द्वारा ऋण कितनी अवधि के लिए दिया जाता है? तीन से पांच वर्ष के लिए।
कितने? तीन से पाँच वर्ष के लिए दिया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ का संक्षिप्त नाम क्या है? राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ का संक्षिप्त नाम क्या है दोस्तों? राजफेड। ऑप्शन सी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान में उपभोक्ता सहकारिता का प्रारंभ कहां से हुआ? उपभोक्ता सहकारिता का प्रारंभ राजस्थान में कहां से हुआ था? अजमेर से दोस्तों। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सी योजना महिला सहकारिता से संबंधित है? कौन सी योजना है दोस्तों महिला सहकारिता से संबंधित? पहली है अपना बचत घर योजना, यानी महिला मिनी मिनी बैंक, यह महिला सहकारिता से संबंधित है दोस्तों। महिला नागरिक सहकारी बैंक, यह भी महिला सहकारिता से संबंधित है। महिला दुग्ध उत्पादक सहकारी समितियां, यह भी महिला सहकारिता से संबंधित है। तीनों ही योजनाएं हैं जो महिला सहकारिता से संबंधित है। डी ऑप्शन उपयुक्त सभी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, राजस्थान राज्य सहकारी मुद्रालय की स्थापना की गई, कब की गई थी दोस्तों? 1960 के अंदर। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान सहकारी शिक्षा सहकारी शिक्षा एवं प्रबंधन संस्थान आरआईसीईएम जयपुर के संस्थापक अध्यक्ष थे कौन थे? राजस्थान सहकारी शिक्षा एवं प्रबंधन जो संस्थान है उसके संस्थापक अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? श्री मिठालाल मेहता। ऑप्शन ए आपका यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 है दोस्तों। संजीवनी योजना का संबंध है, जो संजीवनी योजना चल रही है उसका संबंध किससे है दोस्तों? सहकारी समितियों के पुनरुद्धार से दोस्तों। ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान में सहकारी किसान कार्ड योजना का प्रारंभ जिस वर्ष हुआ वह है। सहकारी किसान कार्ड योजना राजस्थान में कब प्रारंभ हुई थी दोस्तों? 1999 में दोस्तों। बी ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 38, क्रेपी कार्ड योजना जो वर्ष 1982 में प्रारंभ हुई को किस समिति के प्रतिवेदन की सिफारिश पर प्रारंभ किया गया था? जो क्रेपी कार्ड योजना है 1982 में जो प्रारंभ हुई थी, कौन सी समिति की सिफारिश पर प्रारंभ की गई थी दोस्तों? शिवरमन समिति की सिफारिश पर। डी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है दोस्तों, सहकारी दशाब्दी वर्ष मनाया गया। कब मनाया गया सहकारी दशाब्दी वर्ष दोस्तों? कब?
2004 के अंदर। ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान में सहकारी दुग्ध डेयरी का प्रारंभ हुआ था। सहकारी दुग्ध डेयरी राजस्थान में कब प्रारंभ हुई और कहां से प्रारंभ हुई दोस्तों? जयपुर में उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी से दोस्तों। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है दोस्तों, राजस्थान में डेयरी विकास हेतु शीर्ष संस्था राजस्थान सहकारी डेयरी संघ आरसीडीएफ की स्थापना की गई। राजस्थान सहकारी डेयरी संघ की स्थापना कब की गई थी राजस्थान में दोस्तों? उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर। कब? उन्नीस सौ सतहत्तर में। बी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राज्य में जिला सहकारी दुग्ध उत्पादन संघ कितने हैं? जिला सहकारी दुग्ध उत्पादन संघ राज्य में कितने हैं दोस्तों? 21 है दोस्तों। ऑप्शन सी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राष्ट्रीय उपभोक्ता राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण आयोग के निर्णय के विरुद्ध कहां अपील की जा सकती है? बात किसकी हो रही है? राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण की। तो जिला से हम राज्य, राज्य से अगर हम जाना चाहते हैं तो राष्ट्रीय, लेकिन राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण आयोग के निर्णय के विरुद्ध हम कहां जा सकते हैं? Supreme court. सी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, सहकारी समितियां कितने प्रतिशत भारतीय गांव को समाहित करती है? 97 प्रतिशत दोस्तों, 97 प्रतिशत गांवों को सहकारी समितियां हैं वो समाहित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। विश्व में प्रथम सहकारी आंदोलन की शुरुआत किस देश में हुई? प्रथम सहकारिता आंदोलन की शुरुआत किस देश से हुई थी विश्व के अंदर? इंग्लैंड से दोस्तों। ऑप्शन डी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम भारत के अंदर किस वर्ष लागू किया गया था दोस्तों? 1986 में। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ठगी अथवा अनुसूचित अनुचित व्यापारिक विवाह होने पर हमें शिकायत करनी चाहिए कहां पर? ठगी अथवा अनुसूचित व्यापारिक विवाद है दोस्तों, यहां पर विवाद होने पर हमें शिकायत करनी चाहिए कहां पर दोस्तों? उपभोक्ता संरक्षण मंच को। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस किस वर्ष से लागू हुआ? किस वर्ष लागू हुआ था? उन्नीस सौ छियानवे में दोस्तों। और चलते हैं दोस्तों आज के हमारे अंतिम क्वेश्चन की ओर। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? कौन होता है दोस्तों? केंद्रीय केंद्रीय सरकार में उपभोक्ता मामलों का प्रभारी मंत्री। सी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। तो एक बार सभी मित्र कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर कोई भी क्वेश्चन के अंदर आपको संशय है तो कमेंट जरूर करना दोस्तों, उचित उसका आंसर आपको दिया जाएगा। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक कर दें, अपने सभी मित्रों के पास शेयर जरूर कर दें और जो नए साथी है पहली बार चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और सभी मित्र जिनके पास बेल आइकन नहीं दबाया है और नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं तो बेल आइकन के अंदर ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।